नमस्कार दोस्तों, Education Policy में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ कि how to introduce yourself in school और College. यानी कि अगर आप नए स्कूल में जा रहे हो या नए College में जा रहे हो तो आप खुद का इंट्रोडक्शन किस तरीके से दे सकते हो, ये आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊँगी। तो वीडियो लास्ट तक देखिएगा और पसंद आती हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो सबसे पहले हम बोलेंगे गुड मॉर्निंग एवरीवन, सबको रेस्पेक्ट से बोलेंगे गुड मॉर्निंग एवरीवन। उसके बाद फिर हम लिखेंगे, बोलेंगे first of all thank you for giving me a chance to introduce myself. आप सबका धन्यवाद व्यक्त करेंगे। फिर हम लिखें, बोलेंगे माय नेम इज़, जो भी आपका नाम है, मेरा नाम अनुष्का सिन्हा है तो मैं बोलूँगी my name is Anushka Sinha, I am twenty years old, I am from Patna. Let me tell you about my schooling. I studied at Saint Karen Secondary School in Patna. I completed my junior college from Radiant International School and now I am here to complete my graduation in the prestigious College of Bihar, Patna Women's College. जो भी आपके College का नाम है वो आपको बोलना है। I am very happy and excited to be here. मैं बहुत ही ज़्यादा खुश हूँ और एक्साइटेड हूँ यहाँ पर रहने के लिए। फिर आपको यहाँ पे अपनी हॉबीज़ के बारे में बताना है। तो हॉबीज़ में हम बोलेंगे dancing, listening music and gardening. ये तीन चीज़ मुझे बहुत ही अच्छी लगती है तो मैंने यहाँ पे तीन चीज़ लिखा है। आपको जो भी पसंद हो आप वहाँ पे बोल सकते हो। I love playing kho kho and basketball and have represented my school, जो कि मैंने रिप्रेजेंट किया है खो खो में और बास्केटबॉल में अपने स्कूल को, ठीक है। इन मेरी कॉम इन मेनी कॉम्पिटिशन, मैंने बहुत सारे कॉम्पिटिशन में पार्टिसिपेट किया है और रिप्रेजेंट किया है। My active participation in sports has taught have taught me many skills, क्योंकि स्पोर्ट्स खेलने से आपको बहुत सारी चीज़ें पता चल जाती हैं, तो मेरे को इससे हुआ। फिर यहाँ पे हम लिख बोलेंगे that's all about me, thank you, ठीक है। तो लास्ट में आपको थैंक यू बोलना है और इस तरीके से आप प्रॉपरली इंट्रोडक्शन अपना दे सकते हो अपने स्कूल में या College में। तो मुझे उम्मीद है दोस्तों ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रही होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और अगर आपको कुछ भी पूछना हो, डाउट हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। इसी के साथ जय हिंद, वंदे मातरम, नमस्कार।